मैं डॉक्टर सुभाष चंद, श्री गोविंद सिंह गुर्जर राजकीय महाविद्यालय नसीराबाद के ई कंटेंट लेक्चर में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम बात करेंगे प्रवास के कारण, अर्थात कॉजेज़ ऑफ माइग्रेशन, कि जो प्रवास होता है, अर्थात जनसंख्या का जो स्थानांतरण होता है एक स्थान से दूसरे स्थान, तो उसे हम प्रवास कहते हैं। और जो प्रवास है वो तो या तो आकर्षण शक्तियों के कारण होता है कि किसी स्थान पर या प्रदेश में वहाँ जो उपलब्ध प्राकृतिक और आर्थिक संसाधन है या भौगोलिक वहाँ दशाएँ हैं, वो मानव को किस प्रकार से अपनी ओर आकर्षित करती हैं। जैसे मान लो कोई क्षेत्र है जहाँ उपजाऊ कृषि भूमि है या खनिज या शक्ति संसाधनों के भंडार वहाँ उपलब्ध हैं, या वहाँ की जो जलवायु है वो मानव के रहने के लिए उपयुक्त है, कंफर्टेबल है, या वहाँ पर जल की उपलब्धता है। वहाँ पर अगर हम कहें कि जो उद्योग धंधे हैं, उद्योग अर्थात रोजगार के संसाधन उपलब्ध हैं, या हम कह सकते हैं कहीं यूनिवर्सिटी है, कॉलेज है, अर्थात जो एजुकेशन के सेंटर्स हैं, तो हम कह सकते हैं कि जो इनकी उपलब्धि है ये आकर्षण शक्ति को बल प्रदान करते हैं। इसीलिए जो 18वीं और 19वीं शताब्दी में जो यूरोपीय निवासी दक्षिणी और उत्तरी अमेरिका को गए, अर्थात प्रवास किया, वो उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका की जो आकर्षण शक्ति है उससे आकर्षित होकर वहाँ गए। तो अर्थात जो पुल फैक्टर है, जो आकर्षण शक्ति है, वो बहुत तीव्र थी। इसी तरह से जब कोई स्थान या क्षेत्र किसी कारण से, चाहे वो सामाजिक कारण है, आर्थिक कारण है, प्राकृतिक कारण है, जलवायुविक दशाओं हैं, अगर उनके कारण वो स्थान रहने के लिए उपयुक्त नहीं रह जाता, जैसे मान लो कहीं पर बाढ़ आ जाती है, सूखा पड़ता है, महामारी घेर लेती है, या ज्वालामुखी विस्फोट हो जाता है, या भूकंप आ जाता है, या वहाँ पर आर्थिक संकट आ जाता है, निर-, निर्धनता बढ़ जाती है, बेरोजगारी बढ़ जाती है, इसी तरह से वहाँ स-, मान लो सामाजिक संकट आ जाता है, जैसे मान लो धार्मिक उन्माद अगर फैल जाता है, तो वहाँ पर रहने वाले लोगों के लिए का जो जीवन है वो कठिन हो जाता है, संकटपूर्ण हो जाता है। तब वहाँ के लोग क्या करते हैं कि ऐसे स्थानों को छोड़ देते हैं, अर्थात वहाँ से वो प्रवास कर जाते हैं। कहाँ जाते हैं वो? अपेक्षाकृत ऐसे स्थानों पर या क्षेत्रों में जाते हैं जहाँ पर सामाजिक सुरक्षा हो, वो क्षेत्र आर्थिक रूप से संपन्न हो, जहाँ धार्मिक सुरक्षा हो, जहाँ पर प्राकृतिक रूप से भी रहने के लायक हों। तो इन जो है अगर किसी स्थान को छोड़ने के लिए विवश करने वाली जो शक्तियाँ हैं उनको हम कहते हैं प्रतिकर्षण शक्तियाँ या पुश फोर्सेस या पुश फैक्टर्स। जो जनसंख्या प्रवास को प्रभावित करने वाले अगर हम सभी कारकों को देखें तो हम उनको चार बहुत बड़े भागों में बांट सकते हैं। उसमें पुल फैक्टर्स भी हैं और पुश फैक्टर्स भी हैं, अर्थात आकर्षण शक्ति भी है और प्रतिकर्षण शक्ति भी है। तो इनको हम चार बड़े अगर भागों में बांटें या वर्गों में बांटें तो पहला है प्राकृतिक कारक, दूसरा आर्थिक कारक, तीसरा अगर हम कहें सामाजिक सांस्कृतिक कारक और चौथा राजनीतिक कारक। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि वो कौन से प्राकृतिक कारक हैं जिनके कारण प्रवास होता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं प्राकृतिक कारकों में जलवायु। अगर जलवायु परिवर्तन के कारण या किसी भी कारण से किसी क्षेत्र में बाढ़ आ जाती है या लगातार वहाँ सूखा पड़ता है जिसके कारण वहाँ अकाल की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, ज्वालामुखी विस्फोट होता है या भूकंप आते हैं, तो ये कुछ कारक हैं जिनके कारण जो मानव है उसकी जीवन संकटपूर्ण हो जाता है और इसीलिए वहाँ से लोग दूसरे स्थानों की ओर प्रवास कर जाते हैं। अगर हम देखें कि जो पुरातन काल में या आदिकालीन जनसंख्या स्थानांतरण कि जिसके कारण की जो वर्तमान प्रजातियों का वितरण विश्व में मिलता है, उसका जो मूल कारण है वो जलवायु परिवर्तन को ही माना जाता है। ग्रिफिथ टेलर जैसे अनेक विद्वान ये मानते हैं कि सभी जो प्रमुख मानव प्रजातियाँ हैं उनका जन्म और विकास का जो मूल स्थान है वो मध्य एशिया है और वहाँ से ये अंतरहिम युगों में, अर्थात जब गर्मी बढ़ी थी, गर्म कालों में, ये यहाँ पर अलग-अलग मानव प्रजातियों का विकास हुआ और ये मानव प्रजाति हिमयुग के आने पर या जलवायु के अति शीतल हो जाने के कारण बाहरी देशों के लिए या प्रदेशों के लिए प्रवास करते रहे या स्थानांतरित होते रहे।
और यही कारण है कि जो अल मध्य एशिया से जो लोग गए, वो धीरे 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 अन्य क्षेत्रों में बसते चले गए। अंतिम हिमयुग के पश्चात जब मध्य एशिया में शुष्कता अधिक बढ़ गई तो वहाँ पर भी अधिक लोगों का रहना कठिन होने लगा। और इसके कारण से जो वहाँ के रहने वाले लोग हैं, वो बड़ी संख्या में बाहर की ओर चले गए। अब उनकी जो एक शाखा है, वो तुर्कमेनिस्तान, अफ़गानिस्तान के दर्रों से होती हुई उत्तर पश्चिम भारत में आई। और उसके बाद अगर हम देखें तो मध्यकाल में भी जब शुष्कता बढ़ी मध्य एशिया में तो बहुत सारे जो मध्य एशिया से लोग आक्रमणकारियों के रूप में पश्चिम, पश्चिमी एशिया और यूरोप को और पूर्व में अगर हम देखें तो चीन और दक्षिण में भारत के लिए ये प्रस्थान करते चले गए। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो प्राकृतिक कारक हैं, उनके कारण जनसंख्या एक स्थान से दूसरे स्थान पर परिवर्तित होने लगी या स्थानांतरित होने लगी। अब इसी प्रकार से जलवायु और मौसमी प्रभावों के अतिरिक्त जो है, कई बार बाढ़ आ जाती है। तो बाढ़ के कारण जो निचले क्षेत्र हैं, वो जलमग्न हो जाते हैं तो लोग वहाँ पर उस स्थान को छोड़ने के लिए विवश हो जाते हैं। इसी प्रकार से लगातार कई वर्षों तक अगर वर्षा की मात्रा कम रहती है तो उस क्षेत्र में सूखा पड़ता है और सूखा अगर कई सालों तक लगातार पड़ता रहे तो वो अकाल या त्रिकाल की ओर ले जाता है। और अकाल के कारण, भूख के मरने के कारण लोग अपना स्थान छोड़कर अन्य स्थानों की ओर चले जाते हैं। तो ऐसे स्थानों की ओर चले जाते हैं जहाँ पर उनको उचित भोजन मिल सके, जहाँ जीवन यापन करना आसान हो। इसी तरह से अगर कोई क्षेत्र है जहाँ की की मिट्टी अनुपजाऊ हो जाती है या जो खनिज पदार्थ वहाँ निकल रहे हैं, खनिज के स्रोत समाप्त हो जाते हैं या फिर वहाँ के जो जल स्रोत हैं वो सूख जाते हैं तो लोग अपने जीवन यापन के लिए दूसरे स्थान पर पलायन कर जाते हैं, अर्थात प्रवास कर जाते हैं। दूसरा है आर्थिक कारक।
जो बहुत महत्वपूर्ण है। तो अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा अगर महत्वपूर्ण कारक आज के संदर्भ में देखें या पुरातन संदर्भ में भी देखें तो आर्थिक कारक सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रहे हैं। अब ऐसे क्षेत्र विश्व के जो कृषि उत्पादन के लिए उपयुक्त भूलोक भौगोलिक दशाएँ देते हैं, अर्थात हम कह सकते हैं कि वहाँ पर कृषि योग्य भूमि है, उपजाऊ मृदा है, सिंचाई के साधन उपलब्ध हैं और वहाँ पर कृषि करने के लिए और रहने के लिए उपयुक्त जलवायु है तो वे स्थान या क्षेत्र जनसंख्या के आकर्षण के केंद्र बन जाते हैं और वहाँ पर बाहर से लोग आकर रहते हैं। अगर हम देखें तो विश्व के जितने भी मैदानी उपजाऊ भाग हैं, चाहे वो उत्तरी भारत का विशाल मैदान हो, चीन के पूर्वी मैदानी भाग हों या उत्तरी पश्चिमी यूरोप का भाग हों, तो यहाँ पर जनसंख्या की जो अधिकता का कारण है वो आर्थिक कारकों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है यहाँ पर। इसी तरह से <clears throat> जो ग्रामीण क्षेत्र हैं, जो कि आर्थिक दृष्टि से पिछड़े हुए हैं, वहाँ पर जो युवक हैं, पढ़े लिखे युवक हैं, वो रोज़गार की तलाश में आसपास के नगरों में या महानगरों में स्थायी रूप से जाकर बस जाते हैं। और वो जो शहरों या नगरों की जो संसाधन हैं, चाहे वो यातायात के साधन हों, चाहे वो उद्योग धंधों का की स्थापना हो, तो वहाँ पर रोज़गार के साधन उपलब्ध हो जाते हैं, जिस कारण से जो बड़े बड़े नगर हैं वहाँ पर अधिकाधिक लोग जाकर बसना शुरू कर देते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं ग्रामीण क्षेत्र से नगर की ओर आर्थिक कारकों के कारण प्रवास अधिक होता है। तीसरा अगर हम देखें कारक तो सामाजिक सांस्कृतिक कारक हैं कि जनसंख्या प्रवास के लिए जो सामाजिक और सांस्कृतिक कारक हैं वो भी बहुत महत्वपूर्ण हैं। जैसे अगर हम देखें तो कुछ सामाजिक प्रथाएँ हैं, मान्यताएँ हैं, ये उनके कारण लोग प्रवास करते हैं। जैसे अगर हम भारत में ही देखें तो भारत में जो शादी के पश्चात, शादी के बाद जो महिला है उसको अपने पति के घर ही जाकर रहना होता है। और ये बहुत बड़ा कारण है कि भारतीय समाज में जो विवाह के पश्चात है वो स्त्रियों का जो प्रवास है उसका मुख्य कारण विवाह है।
और ये चीज़ बाकी लोगों ने भी अपने रिसर्च में पाई है कि हालाँकि भारतीय जो लोग हैं, उनमें कम गतिशीलता पाई जाती है, लेकिन स्त्रियों में, क्योंकि विवाह एक बहुत बड़ा कारक है कि जो गतिशीलता है वो बहुत अधिक है। इसी तरीके से अगर हम देखें तो बहुत सारे जो भारत में ग्रामीण क्षेत्र में गरीब और पिछड़े लोग हैं, जिनके पास स्थायी भूमि नहीं है या स्थायी संपत्तियों की उनमें कमी है तो वो अपने रोज़गार के लिए और जीविका की खोज में दूसरे क्षेत्रों में, दूसरे गाँवों में या दूसरे नगरों की ओर प्रवास करते हैं। जबकि अगर हम देखें जो उच्च संसाधन प्राप्त लोग हैं, अर्थात अमीर हैं तो वो लोग क्योंकि उनके पास संपत्ति होती है गाँव में, भूमि होती है तो वो अपना निवास स्थान छोड़ना नहीं चाहते। इसी तरीके से अगर हम देखें, ये तो विकासशील देश भारत जैसे कि एक उदाहरण है। इसी तरह से अगर हम विकसित देशों की बात करें तो विकसित देशों में जो जितना अधिक कुशल होगा, जितना अधिक शिक्षित होगा, जितना अधिक आर्थिक रूप से संपन्न होगा, उसमें उतनी ही गतिशीलता अधिक पाई जाती है। और ये माना जाता है कि जितना अधिक कुशल, सुशिक्षित और आर्थिक रूप से संपन्न है, वो उतना ही अधिक दूरी के प्रवास के लिए तैयार रहता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो एजुकेशन है, शिक्षा है, वो प्रवास को प्रोत्साहित करती है। दूसरी ओर अगर हम देखें, परंपराएँ देखें, रूढ़िवादियाँ देखें, तो उसके कारण भी प्रवास नहीं हो पाता। जैसे भारत में ये माना जाता था कि समुद्र पार नहीं करना चाहिए, इसलिए जो अंतर्राष्ट्रीय प्रवास है वो बीसवीं शताब्दी में या उन्नीसवीं शताब्दी या उससे पहले बहुत कम देखने को मिलता है। इसी प्रकार से अगर हम देखें तो उन्नीस सौ सैंतालीस में धार्मिक आधार पर भारत का दो भागों में विभाजन हुआ, हिंदू बहुल भारत और मुस्लिम बहुल पाकिस्तान। तो जिसके कारण करोड़ों हिंदू पाकिस्तान से भारत आए और लाखों मुसलमान भारत से पाकिस्तान की स्थानांतरित हुए। इसी प्रकार से अगर हम वर्ल्ड वॉर में देखें, वर्ल्ड वॉर प्रथम और द्वितीय में, खासतौर पर द्वितीय में 1930 के दशक में धार्मिक संकट के कारण लाखों यहूदी जर्मनी को छोड़कर कहाँ? इज़राइल में आकर बस गए। तो ये भी एक सांस्कृतिक या सामाजिक कारक है, जिसके कारण कि जो धार्मिक संकट उत्पन्न होने के कारण ये प्रवास हुआ। इसी प्रकार से और भी बहुत सारे हैं, जैसे बहुत सारे जो क्षेत्र हैं, लोग वहाँ जाकर बसते हैं, क्योंकि वो धार्मिक रूप में तीर्थ के रूप में माने जाते हैं। अब हम बात करते हैं राजनीतिक कारकों की। जनसंख्या प्रवास के लिए जो राजनीतिक कारक हैं, उसमें किसी राजनीतिक राज्य के विस्तार की अगर इच्छा हो, उपनिवेश बनाना हो, या फिर एक राज्य दूसरे राज्य पे हमला कर दे तो कई बार क्या होता है कि किसी देश में या राज्य में जनसंख्या बहुत अधिक बढ़ जाती है, वहाँ पर खाद्य पदार्थों की कमी होने लगती है या खाद्य समस्या उत्पन्न हो जाती है, तब वह क्या करते हैं कि अपने राज्य का विस्तार करते हैं और पड़ोसी राज्यों पर हमला करते हैं, आक्रमण करते हैं। अब क्या होता है, आक्रमण जो इस क्षेत्र पर करते हैं, जहाँ युद्ध होता है, तो कुछ सैनिक तो वापस अपने स्वदेश लौट जाते हैं, लेकिन कुछ अपने विदेश में ही या उसी स्थान पर रहने लगते हैं। इसी तरह से अगर हम भारत में देखें तो भारत पर गजनवी ने, मोहम्मद गोरी ने, बाबर ने, तैमूर ने, बहुत सारे आक्रांताओं ने आक्रमण किए और उनके साथ आने वाले हजारों सैनिक भारत में ही बस गए। इसी प्रकार से सत्रहवीं, अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी में पश्चिमी यूरोपीय जो देश हैं, ख़ासतौर पर उनके लोग अंग्रेज़ हैं, पुर्तगाली हैं, स्पेनियार्ड्स हैं, डच, जर्मन, फ्रांसीसी, इतालवी, ये लोग, इन लोगों ने अलग अलग देशों में जाकर, ख़ास तौर पर उत्तरी, दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका, एशिया और ऑस्ट्रेलिया में अपने उपनिवेश स्थापित किए और वहाँ से यूरोपीय देशों से ये लोग इन देशों की ओर प्रस्थान कर गए। काफ़ी लोग वहीं पर स्थायी रूप से बस गए। दूसरा, कई बार राजनीतिक कारणों में ज़बरदस्ती या बलात् स्थानांतरण भी होते हैं। जैसे कि अगर हम देखें तो अट्ठारहवें अट्ठारहवीं सदी में अमेरिका में दास प्रथा थी, तो अमेरिका में कृषि कार्य या अन्य कार्य कराने के लिए अफ्रीका से हजारों लाखों निग्रो लोगों को ज़बरदस्ती पकड़कर दास के रूप में लाया जाता था।
इसी प्रकार से अगर हम राजनीतिक कारक में उन्नीस सौ सैंतालीस में जो भारत पाक का विभाजन हुआ, उसमें भी करोड़ों लोग एक हिंदुस्तान से पाकिस्तान और पाकिस्तान से हिंदुस्तान प्रवासित हुए या प्रस्थान किया उन्होंने। तो इस तरह हम देखते हैं कि बहुत सारे कारक हैं, चाहे वो प्राकृतिक रूप से हों, प्राकृतिक कारक हों, सामाजिक हों, आर्थिक हों या राजनीतिक कारक हों, जो कि प्रवास को या तो प्रोत्साहित करते हैं या हतोत्साहित करते हैं। धन्यवाद।